Holika Dahan का मुहूर्त सबसे महत्वपूर्ण माना गया है। भद्रा रहित प्रदोष व्यापिनी पूर्णिमा तिथि की सबसे शुभ मुहूर्त होती है। आपको बता दें कि फागुन माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से पूर्णिमा तक होलाष्टक होता है। यह पूरा समय होली के उत्सव का होता है। इस दौरान सभी शुभ कार्य, विवाह इत्यादि करना मना होता है। हालांकि Holika Dahan का मुहूर्त सबसे महत्वपूर्ण माना गया है। भद्रा मुख में Holika Dahan किसी भी कीमत पर नहीं हो सकता है। भद्रा रहित प्रदोष व्यापिनी पूर्णिमा तिथि की सबसे शुभ मुहूर्त होती है। भद्रा में Holika Dahan नहीं करते हैं। भद्रा समाप्ति पर ही Holika Dahan करना चाहिए। आपको बता दें कि 20 मार्च को प्रातः दस बज के पैंतालीस मिनट से रात्रि आठ बज के उनसठ तक भद्रा रहेगा। अतः रात्रि नौ बजे के बाद ही Holika Dahan करना चाहिए। सबसे पहले माता होलिका की विधिवत तथा शाश्वत पूजा होती है। भक्त प्रहलाद की कथा होती है। सम्मत में शुद्ध हवन सामग्री भी डाली जाती है। कपूर तथा चंदन की कुछ लकड़ी भी होती है। सब लोग फिर सामूहिक भक्ति गीत गाकर होलिका माता को प्रसन्न करते हैं। इस दिन अपनी किसी एक न एक बुराई को दहन अर्थात समाप्त करने का संकल्प लेना चाहिए। फिर सामूहिक फाल्गुन गीत होता है। अबीर तथा गुलाल लगा के एक दूसरे से गले मिलते हैं। आपको बता दें कि Holika Dahan की रात्रि में श्री विष्णु सहस्त्र नाम का एक पाठ अवश्य करना चाहिए। इस रात्रि संकट से परेशान लोग सुंदरकांड का पाठ करें। Holika Dahan की रात्रि में कई तांत्रिक सिद्धियों भी प्राप्त की जा सकती है। बंगलामुखी अनुष्ठान भी किया जा सकता है। शनि की साढ़े साती से या शनि की महादशा से प्रभावित जन शनि के बीज मंत्र का जाप करते हुए तथा हनुमान जी की विधिवत पूजा करें। आज की रात्रि अपने वजन के बराबर अन्न दान करें। गरीब जनों में वस्त्र तथा भोजन बांटें। निर्धन जन के बच्चों में खिलौने तथा अबीर गुलाल बांटने के कभी धन की कमी नहीं आती तथा अनंत पुण्य की प्राप्ति होती है।